हेलो प्रेंट्स मम्ता किचिन इस्टार हिंदी में आपका स्वागत है देखिए आज हम बनाने जा रहें कच्छे के लिए की सब्जी जिसे सबसे पहले हम वाइल करेंगे पानी हमने गैस पर रख दिया गैस ऑन कर दिया इसके अंदर आट करेंगे हम केले यह बहुत ही जल्द आट कर दिया हमने इसे थप कर रख देंगे वीच वीच में देखते रहेंगे कें देखिए दूस्तों केले हमारे वाइल हो चुके हैं अब हम इसे छील का रख लेंगे यह अभी गरम है बहुत ही इस तरीके से इनको छीटिंगे हम यह देखिए चक्कू की मदद से हम इसे इस तरीके से छील कर रख लेंगे इसी तरीके से हम सारे केले छील कर रख लेंगे अपने यह देखिए दोस्तों केले हमने छील कर रख लिया है और इन्हें इस तरीके से हमने कट किया है यह देखिए गोल-गोल खड़ा ही हमने गयास पर रख दिये इसमें डेड़ बड़े चमजा ऐल एड़ किया है हमने तेल इसमें जादा चाहिए क्योंकि यह अच्छे से फ्राइब होते हैं यह देखें दोस्तों तेल हमारा गरम हो चुका है इसमें हम आड़ करेंगे हीन और अजवाइन आजवाइन का चौका इसमें बहुत इच्छा लगता है आप चाहन तो जीरा भी आड़ कर सकते हैं अब इसके अंदर कच्छे के लिए आड़ कर देंगे अब इसे कम से कम 3-4 मिनट के लिए तेल में अच्छे से फ्राइब करेंगे दोस्तों के लिए हमारे फ्राइब हो चुके हैं अब हम इसके अंदर मसाले आड़ कर देंगे आप चाहें तो इन्हें डीप प्राइब भी कर सकते हैं अब देखिए मसालों में इसके लिए दो चमच धनिया आदा चमच नमक या फिर कहें स्वाद अनुसार आदा चमच मिर्शी लिए हमने आदा चमच से कम हल्दी पाउडर लिया है इस सारी मसाले हम इसके अंदर आड कर देंगे यह देखिए फुड़ासा कर मसाला वा काली मिर्शी भाद मैं करेंगे अभी इसे फ्लाव अच्छे से चला ए ठतकर रग देंगे एक मैट के लिए कम सब्रम ताकि मसाले इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए यह दीखिए देखिए दोस्तों यह मसाला हमारे और केले की सबजी हमारी बनकर तैयार है इसके अंदर राइट करेंगे हम कहली हुँ हमने हरी में शररदनिया अए हरी मश आपिछनल है इस बड़ना ना करें अच्छी लगती है इसमें में स्पाइजी नहीं है, बीच में से कट करके हमने से डाल दिया इसके अंगर, सब्जी हमारी कर्मा करम खाने के लिए तैयार है, कच्चे के लिए कि सब्जी खाने बहुत ही अच्छी लगती है, बनाना भी इसे बहुत ही आसान है, दोस्तों आपक